Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो भी है टिप्स एंड ट्रिक्स के। तो ऐसे कोई टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँगी गाइस जो आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को बहुत ही आसान बना देंगे। क्या पता आपको ऐसा कोई टिप्स मिल जाए जो आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला हो। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप करके मत देखिएगा। स्किप करके देखोगे तो फिर आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। तो स्टार्ट करते हैं टिप नंबर वन। यह है इस तरह की सब्जियों की पॉलीथीन अक्सर हम सभी के पास पड़ी रहती है, ढेर सारी पड़ी रहती है। तो क्यों ना इस तरह की पॉलीथीन का यूज़ लिया जाए और हमारे पैसों की बचत की जाए। तो ये बिल्कुल आसान सी जो पॉलीथीन होती है ना हमारे घर में पड़ी रहती है, वही पॉलीथीन यूज़ लेनी है आपको और आपको इस तरह से कट कर लेना है। और फिर क्या करना है, जैसे हमारे पास इस तरह से मखाने पड़े रहते हैं और ये बच्चों को हम जैसे फ्राई करके देते हैं, तो इस तरह की चीज़ें होती है ना, दालें हो गई, बेसन हो गया, तो इनमें मॉइस्चर जाने का डर होता है और मॉइस्चर चला जाता है तो इनमें कीड़ियाँ पड़ जाती है, जालियाँ लग जाती है और फिर हमारे सामान हो जाते हैं ख़राब, और ख़राब हो जाते हैं तो हमें फेंकने पड़ते हैं और फिर बाद में और लाना पड़ता है, तो खर्चा बढ़ ही जाता है। आप सभी को पता है नुकसान हो जाता है। तो इस तरह के नुकसान ना हो, उससे बचने के लिए आपको क्या करना है, इस तरह की पॉलीथीन को कट कर लेना है। कट करके और इसके मुंह पे लगा देना। मुंह पे इस तरह से लगा के और फिर आप ये डिब्बे को बंद करके रखोगे ना तो आपके इन डिब्बों में बिल्कुल भी तो मॉइस्चर नहीं जाएगा और ना ही कीड़े पड़ेगी। मॉइस्चर चला जाता है, उसी की वजह से कीड़े इसमें पड़ जाती है। तो आप इस तरह से डिब्बों को पैक करके रखोगे ना तो बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं जाने वाला और कीड़ा नहीं पड़ने वाले। आप महीने क्या छः महीने तक भी आपकी चीज़ें ख़राब नहीं होगी। दालें हो गई या इस तरह की चीज़ें होगी तो ग्रोसरी का सामान हो गया, सभी को इस तरह से पैकिंग करके रखोगे तो बिल्कुल भी कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से आपकी पॉलीथीन भी काम आ जाएगी और फिर बाद में वेस्ट चीज़ से ही आप अपना खर्चा बचा सकते हो। तो एक और टिप्स आपको साथ ही साथ दे देती हूँ, जैसे आप डिब्बों को उतारो तो उससे पहले क्या करना है आपको, जैसे रखने जा रहे हो उससे पहले इनको डिब्बों को हाथ के हाथ हम साफ़ कर लेंगे ना तो जल्दी से हमारे डिब्बे ख़राब नहीं होंगे और हमें kitchen की डीप क्लीनिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि हम जब भी किसी काम के लिए डिब्बे उतारे तो उसी टाइम इस डिब्बे को साफ़ कर लीजिए तो आपके डिब्बे जल्दी गंदे भी नहीं होंगे। अब है नेक्स्ट टिप, इस तरह की पॉलीथीन जो हम जैसे कपड़े आते हैं उनके साथ आती है तो इन्हों को वेस्ट समझ के नहीं फेंकना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा काम की होती है। क्योंकि इस इन इनकी जो टिप्स है ना मैंने कई वीडियो में शेयर की हुई है, ये बहुत ही काम की होती है। तो आज मैं जो टिप्स शेयर करने वाली हूँ वो भी आपको काम आने वाली है गाइस। तो यदि आप के पास इस तरह के सभी के पास रिमोट होते हैं, टीवी के रिमोट सभी के पास होते हैं, तो टीवी के रिमोट क्या होता है कि हमारे हाथों में से गिर जाते हैं, गिर जाते हैं तो उनके सेल निकल के बाहर आ जाते हैं और हमारे रिमोट हो जाते हैं ख़राब। तो आपको क्या करना, कोई सा भी रिमोट ले लेना है टीवी का, और यदि उसके सपोर्ट के लिए रहेगा ना तो हमारा रिमोट जल्दी ख़राब नहीं होता है। तो इस तरह की पॉलीथीन सभी के पास क्लोथ वाली होती है। तो आप इस तरह से नाइफ़ को गर्म कर लीजिए, नाइफ़ को गर्म करके इस तरह से आप चला दीजिए और ये ऑटोमेटिक ही क्या होगा, ये पॉलीथीन आपकी इस साइज़ से, इस साइज़ से कट जाएगी। ये जो भी आप साइज़ में काटना चाहो उस तरह से काट दीजिए। गर्म करके काटोगे ना नाइफ से तो क्या होगा, ऑटोमेटिक ये पैकिंग हो जाएगी इसकी। और ये इस तरह से बिल्कुल ऐसे हो जाएगी जैसे आप मार्केट से ख़रीद के लाए हो, क्योंकि जो गरम गरम नाइफ से हम कट करेंगे ना तो ऑटोमेटिक उस तरह से उस जो दूसरी साइड उस तरह से, उस तरफ़ से हो जाएगी पैकिंग इसकी ऑटोमेटिक ही। तो गैस ये हमारा रिमोट का कवर बन के रेडी हो गया है और अब फिर गिरेगा ना तो बिल्कुल भी हमारा टूटने वाला नहीं है रिमोट, क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत सपोर्ट तो लगेगा ही। तो ये पॉलीथीन भी देख सकते हो किस तरह से पैक हो चुकी है एक साइड से। अब है नेक्स्ट टिप है, वो है जैसे पास्ता से लेके, पास्ता अक्सर समय हम बनाते हैं, नाश्ते में ज़रूर बनाते हैं। तो इनको किस तरह से बनाना है कि ता, ताकि आपके पास्ता है जैसे ऐसे ना बने टूटे ऊटे से, क्योंकि वो चिपक जाते हैं ना, नीचे चिपक जाते हैं और खिले खिले नहीं बनते हैं तो हमारे पास्ता है जो क्या होते हैं कि ख़राब हो जाते हैं, टूट जाते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो पानी ले लेना है, उसमें नमक डाल देना है। नमक डालने से क्या होगा कि आपके पास्ता में अंदर तक उनमें टेस्ट चला जाएगा, फीकापन नहीं आएगा। और फिर आपको डाल देना है इसमें ऑयल। ऑयल कौन सा भी खाने वाला डाल सकते हो, क्योंकि इससे क्या होगा जब आप पास्ता बनाओगे ना तो आपके पास्ता बहुत ही खिले खिले बनेंगे, ऐसे नहीं बनेंगे जैसे चिपचिपे से नहीं बनेंगे, एक दूसरे के चिपक जाते हैं वैसे नहीं बनने वाले, बहुत ही खिले खिले वाले आपके पास्ता बनने वाले। तो एक बाउल में मैंने पास्ता निकाल लिए हैं और अब ये हमारा पानी हो गया गर्म, और गर्म होने के बाद में इसमें पास्ता डाल देना है। और फिर आपको ऐसे ही नहीं छोड़ देना है, इसको चम्मच को चलाना है ताकि नीचे ना बैठ जाए, नीचे बैठ जाएँगे तो नीचे चिपक जाएँगे तलवे में। और फिर ढक देना और बीच बीच में ज़रूर चेक कर लेना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है, वो है फ़ोन से लेके। फ़ोन अक्सर हम सभी चलाती हैं, महिलाएँ जैसे हम kitchen में काम करती हैं तो यदि कोई हमें काम का वीडियो देखना हो तो हम काम करते करते ही, जैसे kitchen का काम करते करते ही हम फ़ोन देखते रहते हैं। तो कई बार क्या होता है कि इस तरह से हम फ़ोन देखते हैं ना, स्लैब पे, जैसे स्लैब पे रख देते हो तो इससे क्या होता है, इस तरह से ये रिपट के गिर जाता है, क्योंकि वाइब्रेशन रहता है, जब चलता है ना हमारा फ़ोन चलता रहता है तो वाइब्रेशन से क्या होता है कि जैसे फिसल के फ़ोन गिर जाता है, फिसल के गिर जाता है तो हमारा फ़ोन ख़राब होने का डर होता है, क्योंकि उसके बैक कैमरा है वो ख़राब होने का डर होता है। तो इस तरह से हम रखते हैं तो हम सोचते हैं यार इसका क्या करा जाए कि हमारा फ़ोन है जो एक जगह टिक के रहे, इस तरह से फिसले ना। तो इसका बहुत ही अच्छा सा मैं उपाय बताने वाली हूँ, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा, क्योंकि बहुत ही ईजी सा टिप्स देने वाली हूँ और आपको ज़रूर काम आने वाला है।
तो आपको क्या करना है, इस तरह से रबड़ ले लेना है, इस तरह से रबड़ बैंड लेना है। रबड़ बैंड सभी के पास होते हैं, तो ये रबड़ बैंड है ना, इस तरह से आप फ़ोन के नीचे लगा दीजिए। तो ये क्या करेगा कि इस तरह से आपका फ़ोन गिरेगा नहीं और ग्रिपिंग का काम करेगा। ग्रिपिंग का काम करेगा तो आपका फ़ोन है फिसलेगा नहीं। तो इस तरह से आप रबड़ बैंड लगा के और फिर फ़ोन को आप इस तरह से लगा के फिर देखिए आपका फ़ोन बिल्कुल भी फिसलने वाला नहीं है, चाहे कितना ही फ़ोन में वाइब्रेशन हो। जब वो चलता है फ़ोन में तो थोड़ा वाइब्रेट होता है, तो इसकी वजह से हमारा फ़ोन फिसल जाता है। तो इस तरह से आप रबड़ बैंड लगा के रखोगे तो आपका मोबाइल है जो बिल्कुल भी नहीं गिरने वाला है और आराम से आप kitchen में काम करते करते मोबाइल दे सकते हो गाइस। तो मैं हाथों से भी इस तरह से इसको कर रही हूँ तो ये नहीं फिसल रहा है। तो गाइस आपको ये टिप कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और गाइस आपको थोड़ा भी मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा, क्योंकि मैं बहुत ही मुश्किल से वीडियो बनाती हूँ और आप इसका थोड़ा बहुत भी आप योगदान दोगे लाइक करने का और कमेंट करने का तो मैं और भी मोटिवेट होंगी और मोटिवेट होके और भी अच्छे अच्छे वीडियो आपके साथ मैं शेयर करूँगी। तो अब चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट टिप की तरफ, जो है प्याज से लेके। तो प्याज अक्सर हम सभी खाते हैं, सब्जियों में डालते हैं। कभी-कभी हमारे साथ प्रॉब्लम फेस होती है कि हमारे पास चॉपर नहीं होता है और कभी-कभी हमें बिल्कुल बारीक प्याज काटने होते हैं। मिक्सर जार हो तो मिक्सर जार में क्या होता है, बिल्कुल वो पिस जाता है, पेस्ट बन जाता है। तो इस तरह से भी हमें नहीं चाहिए। तो आपको क्या करना है, इस तरह से आपको लेना है गिलास, तो जो इस तरह का पहनने वाला गिलास लेना है और इस तरह से आपको बारीक बारीक इस तरह से कट करते जाना है। बहुत ही ईजीली कट हो जाएगा गैस और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो इस तरह का गिलास लोगे ना तो जिस तरह से आप कट करना चाहते हो प्याज को, ना ही ज़्यादा मोटे होने चाहिए ना ही ज़्यादा छोटे। जैसे चॉपर में हम को कट नहीं करते, चॉपर में कट करके रखते हैं, उस तरह से प्याज हमें चॉप करने हैं। तो इस तरह से कट करके और इस तरह से आपको चॉप कर लेना है। जैसे आपके प्याज है ना बिल्कुल बारीक हो जाने वाले हैं। तो इस तरह से आप यदि आपको ऐसी सब्जी बनाने जा रहे हो जो बारीक चॉप किए हुए प्याज हो तो आप आसानी से ढेर सारे प्याज है इस तरह से कट कर सकते हो एक गिलास की सहायता से। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप भी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है, वो है बोतल से लेके। तो अक्सर हम सभी हैं जो बच्चों को बोतल दे के भेजते हैं। कभी कभार क्या होता है कि सेम बोतल हो जाती है, सेम बोतल हो जाती है तो उसकी वजह से क्या होता है कि आप समय बच्चे लड़ते झगड़ते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस तरह से नाम लिख देना है, नाम लिख देना है या निशान लगा देना है, कुछ भी कर देना है, उससे पता चल जाएगा कि हमारी बोतल है, एक दूसरे से लड़ेंगे झगड़ेंगे नहीं। कभी कभार होता है कि वो बोलते हैं कि मेरी बोतल है, क्योंकि मोच कभी कभी बार बच्चे क्या होते हैं कि तोड़ लाते हैं, बड़े शैतान होते हैं और सच्चाई बताते नहीं हैं। तो इस पर मार्क करके रखोगे तो यदि बोतल पे मोच भी आ जाएगी तो पता चल जाएगी कि किसकी बोतल है।
और कभी कभार ऐसा भी होता है कि बच्चे क्या होते हैं, कभी कभार स्कूल में बोतल भूल आते हैं तो उसको खोजने में ज़्यादा उसको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और बड़ी आसानी से आपके बच्चे की बोतल मिल भी जाएगी। तो इस तरह से आप भी अपने बच्चों की बोतलों पर इस तरह से मार्क कर सकते हो तो आपके बच्चों की बोतलें बड़ी आसानी से मिल जाएँगी और आपके बच्चे कभी आपस में झगड़ेंगे भी नहीं। तो इस तरह से आप मार्क करके रख दीजिए। मैं तो नैन पेंट से करके रख रही हूँ, आपके पास पेंट हो या मार्क पेन हो तो इस तरह से कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप भी पसंद आई होगी।
तो मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, साथ ही साथ बेल आइकन घंटी को दबाना मत भूलिएगा। और कमेंट बॉक्स में ये भी बता सकते हो सबसे बेस्ट वाली टिप्स एंड ट्रिक्स कौन सी लगी। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो वीडियो में तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर देती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल ही शाम के पाँच बजे इसी टाइम। तो बाय एंड टेक।